इस वीडियो में हम एक कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है What Goes Around Comes Around। इसका मतलब होता है जैसा करोगे वैसा भरोगे, यानी अगर आप किसी के साथ अच्छा करेंगे तो बदले में आपके साथ भी अच्छा होगा, लेकिन अगर आप किसी के साथ अच्छा नहीं करते तो फिर आपके साथ भी अच्छा नहीं होगा। तो चलिए मिलकर पढ़ना शुरू करते हैं। आप भी पढ़िए, आप भी पढ़िए। There was a mouse who had always lived on land. There was a mouse यानी एक चूहा था, who had always lived on land, जो हमेशा ज़मीन पर ही रहा था, यानी वो ज़मीन पर ही रहता था, कभी पानी में नहीं गया था। आगे पढ़ते हैं। बाय चांस यानी इत्तेफाक से, ही met a frog, वो एक मेंढक से मिला, who lived in water, जो कि पानी में रहता था, for most of his life, अपनी ज़्यादातर ज़िंदगी, यानी वो आमतौर से पानी में ही रहता था। The mouse showed the frog around the little hole, जो चूहा था उसने मेंढक को, जो उसका घर होता है, जो सुराख सा बना होता है ज़मीन में, तो उसको वो दिखाया, ही जिस ही लिव्ड इन, जहाँ वो रहता था, and every beautiful thing in it, और जो भी उसके अंदर खूबसूरत चीज़ें थी वो उसने सब उसको दिखाई। किसने दिखाई किसको? चूहे ने मेंढक को दिखाई। आगे पढ़ते हैं। The frog invited the mouse, मेंढक ने चूहे को दावत दी, to come along and see the wonderful underworld, underwater world. जो फ्रॉग था उसने चूहे को, मेंढक ने यानी कि चूहे को दावत दी कि वो उसके साथ चले ताकि वो उसको पानी के अंडर वाटर वर्ल्ड, पानी के नीचे की जो दुनिया है जो कि बड़ी वंडरफुल यानी ज़बरदस्त है, उसको वो ज़बरदस्ती दुनिया दिखाए। आगे पढ़ते हैं। I would love to go with you but I can not swim, said the mouse. I would love to go with you यानी मैं बहुत चाहत से तुम्हारे साथ जाना चाहूँगा, बट I can not swim, लेकिन uh, मुझे तैरना नहीं आता, सेड द माउस, चूहे ने कहा। यानी चूहे ने उसके साथ, मेंढक के साथ जाने का बड़ा शौक का इजहार किया। उसने बड़े शौक से कहा कि मैं खुशी खुशी तुम्हारे साथ जाऊंगा, लेकिन चूंकि मुझे वहाँ तैरना नहीं, नहीं आता, तो यानी वो एक तरह से घबरा रहा था। आगे देखते हैं क्या होता है कहानी में। No worries dear, replied the frog, कोई फिक्र ना करो प्यारे, यानी बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं, रिप्लाइड द फ्रॉग, मेंढक ने जवाब दिया। I will tie your foot to mine, मैं तुम्हारे पैर को अपने पैर के साथ बांध दूंगा, and then I can pull you along, और इस तरह से मैं तुम्हें अपने साथ पानी में यानी कि इधर से उधर ले जा सकूंगा। The mouse agreed, चूहा जो है वो मेंढक की ये बात मान गया। फिर देखते क्या होता है कहानी में। The frog laughed as he thought it, माफ कीजिए, द फ्रॉग लाफ्ड यानी मेंढक जो था वो खूब हंसा, as he thought it would be good fun for him, क्योंकि वो ये सोच रहा था कि ऐसा करने से उसको खूब मजा आएगा। The frog tied the mouse's foot to his own, मेंढक ने अपने पैर को चूहे के पैर के साथ बांध दिया, with a piece of thread, एक धागे के साथ, एक धागे के टुकड़े के साथ। Thus joined together they started walking across the meadow. Thus joined together, और फिर इस तरह से एक साथ दूसरे के साथ वो जुड़ गए और फिर वो they started walking, और वो चलने लगे across the meadow यानी खेतों के बीच से होते हुए where they would find their food, कि जहाँ कहीं उनको अपना खाना मिल जाए ताकि वो उसे खा सके। ऑल वेंट वेल, सब कुछ ठीक जा रहा था until the frog led the mouse to the pond where he lived. जब तक के until the frog led the mouse, जब तक के मेंढक जो था वो चूहे को लेकर कहाँ पहुँचा? To the pond where he lived, यानी वो जो तालाब था जहाँ वो रहता था, जब मेंढक वहाँ पहुँचा तब तक सब खैरियत रही, लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ चलिए जानते हैं। The frog jumped in the water taking the mouse with him. मेंढक ने पानी में छलांग लगा दी और चूहे को भी अपने साथ ले गया। The frog splashed around happily and swam. मेंढक जो था उसने यानी वो पानी के छींटे उड़ाता हुआ खुशी खुशी तैरने लगा। क्रोकिंग अबाउट, और साथ साथ वो खुशी से आवाज़ें निकाल रहा था। क्रोकिंग कहते हैं उस आवाज़ को जो मेंढक निकालता है, जिसे उर्दू में टर्राने की भी आवाज़ कहते हैं, यानी वो खुशी से टर्राने लगा। As if he had done a good deed, जैसे कि उसने कोई बहुत ही अच्छा काम कर लिया हो। आगे पढ़ते हैं। Oh how cool and nice the water is. ओह पानी कितना ठंडा और अच्छा है, मेंढक ने कहा। सेड the frog, मेंढक ने कहा, एज ही स्वैम, जैसे वो स्वैम अबाउट, जैसे जब वो इधर उधर तैर रहा था। But the poor mouse was frightened, लेकिन बेचारा चूहा जो था वो डर गया था। Please get me out of the water, said the mouse. बराए मेहरबानी मुझे पानी से बाहर निकालो, चूहे ने कहा, और I shall die, वरना मैं मर जाऊंगा। ओह नेवर माइंड, ओह परवाह न करो। You will get used to the water, तुम पानी के आदी हो जाओगे। I just love it, मुझे तो ये बहुत पसंद है, सेड the unkind frog, बेरहम मेंढक ने कहा। Soon the poor mouse drowned, जल्द ही बेचारा चूहा डूब गया। While the cruel frog frisked about down below, जबकि वो जो मेंढक था, जालिम मेंढक जो था, वो इधर उधर हाथ पैर मारने लगा पानी में नीचे। Tied to the foot of the mouse, जबकि उसका जो पैर था वो चूहे के पैर से बंधा हुआ था। यानी जैसे कि चूहा जो है वो तो मर चुका था और अब मेंढक जो है वो खुद को उससे आज़ाद करने की कोशिश कर रहा था। तो इस तरह से हाथ पैर चलाने को कहते हैं फ्रिस्क करना। जस्ट then, and उसी वक्त, a hawk saw the mouse, एक उकाब ने उस चूहे को देखा। उकाब जो है वो चील की तरह से एक बड़ा सा परिंदा होता है। सॉ the mouse, उसने चूहे को देखा, एंड पाउंस्ड अपॉन it, और उसने उस पर वो झपटा, यानी उसे उठाने के लिए जल्दी से वो नीचे को लपका या नीचे आया उड़कर। As he flew away with it, और जब वो उसको लेकर उड़ने लगा, the frog was dragged out of the water too, मेंढक जो था वो भी खिंचता चला आया पानी में से उसके साथ साथ। For he was still tied to the mouse, जैसे कि वो अभी भी चूहे के साथ बंधा हुआ था।
जैसे कि यहाँ आप इस तस्वीर में भी देख सकते हैं, ये बाज है और उसने चूहे को अपने पंजों में पकड़ रखा है और मेंढक जो है वो भी आ, साथ लटक रहा है। तो आगे पढ़ते हैं। Stop stop cried the frog, रुको रुको, मेंढक जो है वो चिल्लाया। Let me go, it is the mouse you want, मुझे जाने दो, let me go, मुझे जाने दो। It is the mouse you want, तुम्हें तो चूहा चाहिए। Come along said the hawk, चलो चले आओ, बाज ने कहा। I want you both, मुझे तुम दोनों चाहिए हो। I will eat you first, तुम्हें तो मैं पहले खाऊंगा। For I like frog meat even better than mouse meat. For I like frog meat, क्योंकि मुझे मेंढक का गोश्त जो है वो पसंद है, even better than mouse meat, यानी चूहे के गोश्त से भी ज़्यादा। In a few moments, चंद ही लम्हों में, the hawk had a good supper, खूब अच्छा सा खाना खाया। सपर कहते हैं रात के खाने के बाद जब थोड़ा सा कुछ खाया जाता है उसे सपर कहते हैं। तो यानी जो बाज था उसने खूब पेट भर कर खाया। And there was nothing left of either the selfish frog or the poor mouse. And there was nothing left, और फिर कुछ भी ना बचा, of either the selfish frog, उस खुदगर्ज मेंढक का, और ना ही और द पुअर माउस, और ना ही उस बेचारे चूहे का। सेल्फिश या खुदगर्ज का मतलब होता है कोई ऐसा शख्स जो कि सिर्फ अपने ही मुतल्लिक सोचता है, सिर्फ अपना फ़ायदा देखता है। और मॉरल देखते हैं क्या है, यानी इस कहानी में जो हमें अच्छा सबक मिलता है वो क्या है, as you sow so shall you reap, जैसा बोगे वैसा काटोगे। यानी अगर आप सेब का बीज जो है वो ज़मीन में बोएंगे तो उससे सेब का दरख्त ही निकलेगा। इसी तरह से अगर आप कोई और फल या पौधा बोते हैं तो उससे वही निकलता है और वही आपको काटने काटने को मिलेगा। लेकिन दरअसल इसका एक गहरा मतलब भी है, यानी कि आप जैसा जो है दूसरों के साथ करेंगे वैसे ही आपके साथ होगा। तो ये कहानी यहाँ ख़त्म हो चुकी है। अब इससे मुतल्लिक सवाल जवाब अगली वीडियो में मुकम्मल करेंगे। आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश जारी रखिए।